Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddu gopal जी के लिए ड्रेस बनाने वाले हैं। बहुत ही खूबसूरत सी हमने ड्रेस बनाई है, आप देखिए कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत ही प्यारा है। और ये है इसके साथ की पगड़ी। मेजरमेंट आपको सभी साइजेस में मिल जाएगी, तो आप वीडियो पूरी देखिए, आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। और ये रहे हमारे पाँच नंबर के कान्हा जी। तो मैंने ये पोशाक पाँच नंबर के लिए बनाई है। किस तरह से पहनाएंगे देखिए, यहाँ से ये ओपन होगी, इस तरह से हम इन्हें पहना देंगे। बहुत ही आसानी से आप इसे पहना सकते हैं और पहनाने के बाद ये बहुत ही खूबसूरत लगती है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla 50, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये देखें, यहाँ पे हमने पहना दिया। आप चोली की फिटिंग देखिए कितनी अच्छी आई है, बहुत ही खूबसूरत। यहाँ पे मैंने बांधा। अब मैं यहाँ से इनका ये जो घेर है फ्रंट वाला, ये ऐसे उठा के और ये दोनों डोरी पकड़ के यहाँ अंदर से बांध दूंगी, जिससे ये ड्रेस इनकी, सॉरी डोरी इनकी बाहर से दिखे ना। बस ये सिक्योर हो गई। इसीलिए मैं थोड़ी सी लंबी डोरी बनाती हूँ, जिससे आसानी से हम इसे बांध सकें। और ये इनकी, ये इनका पूरा घेर बंद है, ये देखिए, ये कहीं से भी खुला नहीं है। और ये है इनकी पगड़ी, तो पगड़ी हम लगा देते हैं। ये देखें, कोई दिक्कत नहीं होती है, बहुत आसानी से सब कुछ हो जाएगा और बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये देखें, इनके कान पे भी आप चढ़ा सकते हैं इस तरह से। ये हमने चढ़ा दिया, पीछे से भी थोड़ी सी मुड़ी है, इसे भी सेट कर देते हैं। बस ये बहुत अच्छे से सेट हो गई है इनकी पगड़ी। चलिए मैं इनका फाइनल लुक थोड़ा सा कैमरे की सेटिंग चेंज करके दिखाती हूँ। ये देखिए, कुछ इस तरह का इसका लुक आता है। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कि हमने इसे कैसे बनाया है। ये देखिए, हमने यहाँ पे ये तीन कलर में ऊन लिया है, ग्रीन, रेड और येलो। बहुत ही खूबसूरत से हम ड्रेस बनाएंगे। सबसे पहले हम येलो कलर से स्टार्ट करते हैं। तो ये दो कलर मैं हटा देती हूँ और येलो कलर से हम स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे हमने ये जो क्रॉस या हुक ली है वो अपनी 2.5 mm की ली है। ये देखें, ये फोकस नहीं कर रहा है। अब देखें 2.5 mm की है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं येलो कलर से। सबसे पहले हमें एक नॉट बनानी होगी। ये देखें, येलो कलर का ऊन हमने लिया, ये हमें यहाँ पे इस तरह से नॉट बनानी है। ये देखें, हमने यहाँ पे ये नॉट लगा दी। अब हम क्या करेंगे, यहीं से हम चेन बनाना शुरू करेंगे। तो ये मैं बना रही हूँ पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए। तो पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए हमें यहाँ पे टोटल बारह चेन बनानी है। देखें, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह और ये बारह। हमने यहाँ पे बारह चेन बनाई पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए।
जीरो साइज में आपको पाँच चेन बनानी है, एक नंबर में छः चेन, दो नंबर में सात चेन, तीन नंबर में आठ चेन, चार नंबर में दस चेन, पाँच नंबर में बारह चेन, छः नंबर में चौदह चेन, सात नंबर में सोलह चेन, आठ नंबर में अठारह चेन, नौ नंबर में बीस चेन और दस नंबर में आपको यहाँ बाईस चेन बनानी है। इसके बाद हमारा पैटर्न सेम रहेगा, चाहे किसी भी साइज के लिए आप बना रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे एक चेन हमारे हुक में है, इसके बाद वाली एक चेन छोड़ेंगे और ये थर्ड चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये थर्ड चेन में हमने इस तरह से डाला, यहाँ से फंदे को निकालेंगे। देखिए तीन यहाँ पे फंदे हैं, तो तीन से पहले हमने दो फंदा किया और दो से हम एक फंदा करेंगे, इसे हम डबल क्रोशिया बोलते हैं। फिर देखें इस तरह से हम यहाँ पे लपेटेंगे और यही सेम चेन में हमें डालना है। ये देखिए सेम चेन में हमने डाला और यहाँ से तीन फंदे से दो फंदा, दो फंदे से एक फंदा कर दिया। अब इसके बाद हम सभी चेन में एक एक बार बुनते जाएंगे, मतलब डबल क्रोशिया हमें एक एक बार ही बनानी है, बस लास्ट वाले चेन में फिर हम दो बार बनाएंगे। स्टार्टिंग में और एंड में हमें दो दो बार बनाना है सभी रो में। ये देखिए, और किसी भी साइज के लिए आप बना रहे हैं आपको यही चीज़ करनी है, बस हमारी रो कम और ज़्यादा होगी। ये देखें मैं यहाँ पे इस तरह से सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते हुए चलूँगी। हमारी फर्स्ट रो होती है उसमें ही आपको थोड़ी सी हो सकता है कि दिक्कत हो अगर आप बहुत टाइट टाइट चेन बना देते हैं तो, नहीं तो आपको इसमें कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होती है। बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस और बहुत ही इजी तरीके से मैं आपको बता रही हूँ। ये देखें ये इस तरह से हमने किया, फिर नेक्स्ट चेन में डालेंगे, ये हमने निकाला और यहाँ इस तरह से हमने इसे बुन दिया। फिर अगले चेन में हमने डाला, निकाला, तीन फंदे हैं, तीन से हमने दो और दो से एक किया। एक रो मैं आपको पूरा अच्छे से दिखाती हूँ, फिर सेकेंड रो भी थोड़ी दूर दिखाऊंगी। ये देखें ये अभी हमारे यहाँ पे तीन चेन लगभग बची हुई है, तो लास्ट वाली चेन में बस हमें बनाना है दो बार, बाकी सब में एक एक बार बनाते हुए चलेंगे। ये देखें इस तरह से अभी यहाँ पे दो चेन हमारी बची हुई है, तो ये एक चेन में हमने एक बार बनाया, अब हमारी इसके बाद आ जाएगी एकदम लास्ट वाली चेन। ये देखें लास्ट वाली आ गई, इसमें हमने दो बार बनाना है। तो इस तरह से डालेंगे, ये फंदे को हमने निकाला, देखें इस तरह से हमने एक बार बनाया और यही सेम चेन में एक और बार बना देंगे। ये हमने दो बार बना दिया। हमारी यहाँ पे देखें ये फंस गया थोड़ा सा, ये डबल ऊन से मैं बुनती हूँ इसी वजह से ये थोड़ा सा फंस गया यहाँ पे, फिर से हमें बनानी होगी। तो यहीं से मैं बस उठा के और निकाल लूँगी। ये हमारी एक रो कंप्लीट हो गई। अब हम यहाँ पे अपनी सेकेंड रो बनाएंगे। सेकेंड रो के लिए हमने क्या करना है, इस तरह से अपने वर्क को टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखिए सबसे पहले यहाँ पे एक और दो, दो चेन बनाई। दो चेन के बाद सबसे फर्स्ट चेन में ही हमने ये देखें एक बार डबल क्रोशिया बनाई और फिर सेम इसी चेन में हम डालेंगे और डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए फर्स्ट चेन में हमने दो बार बना लिया।
इसके बाद सभी चेन में हम एक एक बार बनाते हुए एंड तक जाएंगे और एंड में एकदम आखिरी वाली चेन में हमें दो बार बनाना है। अब देखिए ये आपका थोड़ा जल्दी जल्दी काम होगा। आपका पहले वाली रो थोड़ी धीरे धीरे बनती है, बाकी सारी रो काफ़ी अच्छे से जल्दी जल्दी। अभी मैं आपको बहुत धीरे धीरे करके दिखा रही हूँ, ये देखें, जिससे आपको अच्छे से समझ में आए। नहीं तो अगर आपका हाथ सेट है तो आप इसे और जल्दी और तेज बुन सकते हैं। ये देखें। और गाइस आप लोग को वीडियो अच्छी लगती है बट आप लोग वीडियो को ना ही लाइक करते हैं ना ही सब्सक्राइब करते हैं चैनल को। सिर्फ 85% लोगों ने सब्सक्राइब किया है, तो प्लीज़ आपको अगर वीडियो पसंद आती है तो आप प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब किया करें और वीडियो को भी लाइक किया करें। ये देखें, ये देखें, काफ़ी सारे लोग कमेंट करते हैं कि दीदी या मैम जो भी बोलते हैं आप लोग मुझे कि आपकी बताई हुई ड्रेस समझ में आती है बहुत अच्छे से। तो अगर आपको मेरी बताई हुई ड्रेस अच्छे से समझ में आती है तो प्लीज़ आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब किया करें। ये देखें, इस तरह से यहाँ पे हमने बनाया। अभी हम इसी में एक और बार बना लेंगे। ये हमारा हो गया। अब इस तरह से हमें यहाँ पे तीसरी और चौथी रो भी बनानी है। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए यहाँ पे टोटल चार रो बनाई है। अब यहाँ से हम एक चेन बनाएंगे और नॉट लगा के इसे कट कर देंगे। ये देखें यहाँ पे हमने ये नॉट लगाया और इसे हम एक धागे को खींच देंगे। ये देखिए हमारी नॉट आ गई। सेम इसी तरह से हमने एक रेड कलर में पीस रेडी किया हुआ है। ये देखें ये हमारी चोली का हिस्सा है। तो हमें यहाँ पे एक के ऊपर, किसी भी एक के ऊपर आप ग्रीन कलर से आउटलाइन कर सकते हैं। जो हमारा तीसरा कलर रहेगा, कोई भी आप जो भी तीसरा कलर ले रहे हैं उससे आप किसी भी एक के ऊपर एक बार आउटलाइन कर लें। तो मैं यहाँ पे देखें इस तरह से करूँगी आउटलाइन येलो वाले के ऊपर। ये हमने अपने ग्रीन वाले ऊन को इस तरह से लिया और लेने के बाद एक चेन बनाई। अब देखिए नेक्स्ट चेन में इस तरह से एक बार सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर यहाँ अगली चेन में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, फिर यहाँ अगली चेन में बनाएंगे। सभी चेन में एक एक बार हमें सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो ये हमारी आउटलाइन हो जाएगी। ये देखें एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है गाइस, किसी भी साइज के लिए आप बना सकते हैं। अभी मैं आपको ये रो भी बताती हूँ कि किस साइज में आपको कितनी रो बनानी है। ये देखें ये आसानी से बुनता चला जाएगा और एंड में हम नॉट लगा के अपने ग्रीन कलर वाले ऊन को कट कर देंगे। ये देखिए, चलिए मैं अपनी रो कंप्लीट करके कट करती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी आपको कितने साइज में कितनी रो बनानी है। ये देखिए हमने यहाँ पे दोनों के ऊपर कर दिया, मुझे एक के ऊपर करके ठीक नहीं लग रहा था, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा था, तो मैंने यहाँ पे दोनों के ऊपर कर दिया आउटलाइन ग्रीन कलर से। अब मैं बता देती हूँ, यहाँ पे देखिए हमने एक दो तीन और चार रो बनाई है। ये देखिए एक दो तीन और चार, चार रो बनाई है। पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए हमने चार रो बनाई है। छः नंबर में भी आपको चार रो ही बनानी है। और जीरो साइज में आप एक रो बना लें, एक और दो नंबर kanhaji के लिए दो दो रो बनाएं, तीन और चार नंबर में आप तीन तीन रो बना लें, पाँच और छः नंबर में आप चार चार रो बना लें, सात नंबर में आप पाँच रो बनाएं, आठ नंबर में छः रो, नौ नंबर में सात रो और दस नंबर में आपको आठ रो बनानी है। और सेम तरीके से आपका बढ़ता चला जाएगा फंदा, बस इधर और इधर से आपको दो दो एक एक फंदे बढ़ाने, मतलब एक ही में आपको दो बार डबल क्रोशिया बुननी है। और ये इतना बुनने के बाद आपको एक बार आउटलाइन देनी ही, चाहे आप किसी भी साइज में बनाएं, एक बार आपको आउटलाइन करनी है। तो ये हमारा हो गया।
अब मैं यहाँ पे क्या करूँगी, देखें इसे इस तरह से ज्वाइंट करेंगे। यहाँ पे देखिए ऐसे थोड़ा सा आपका येलो इधर दिखना चाहिए और इस तरह से इसको रखेंगे और इसे हम अब ज्वाइंट करेंगे। इधर से भी देखिए थोड़ा सा आएगा और थोड़ा इधर से भी। तो चलिए किस तरह से ज्वाइंट करना है मैं बताती हूँ। सबसे पहले इसमें हम अपना ग्रीन कलर वाला ऊन लगाएंगे। ये देखिए हमने अपना ग्रीन कलर वाला ऊन ले लिया और इसे हम लगाएंगे इस तरह से। ये रेड वाला फंसा लेते हैं जिससे कोई निकलने के चांसेस ना हो। देखिए हमने एक बार यहाँ पे सिंगल क्रोशिया बनाई, यहाँ से इसे टाइट कर लेते हैं। ये हमने एक बार सिंगल क्रोशिया बनाई। अब यहीं हम नेक्स्ट चेन में फिर से बनाएंगे सिंगल क्रोशिया। देखिए दो बार हुई, फिर अगली चेन में हमें बनाना है। ये हमारी तीन बार हमने बना ली। तीन बार बनाने के बाद बस आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि जब आप इसे ज्वाइंट कर रहे हैं, ये देखें यहाँ से ये हमारा ज्वाइंट होगा, इस साइड से ये इस तरह से आएगा। ये हमें ज्वाइंट करना है तो वो यहाँ पे आ रहा है। अब देखिए बस आपको क्या करना है, सिंगल क्रोशिया ही बनाना है, बट इस बार हम देखिए दोनों को लेके बनाएंगे सिंगल क्रोशिया इस तरह से। अब हमारा दोनों इस तरह से ले लेना है हमने। ये देखिए इसमें हम डालेंगे, येलो वाले में भी गया, यहाँ से हमने ये फंदे को लिया ग्रीन वाले और यहाँ से हमने सिंगल क्रोशिया बना दी। मतलब अब हमें दोनों को लेते हुए बनाना है सिंगल क्रोशिया। ये देखिए ये इस तरह से हमने किया, यहाँ पे दोनों को लेते हुए बना दिया। फिर हम नेक्स्ट में डालेंगे इस तरह से, यहाँ दोनों को लेते हुए बना देंगे। फिर यहाँ पे अगले में हमने डाला, यहाँ से देखिए दोनों को लेते हुए हमने बनाना है। और अब ये हमारा यहाँ पे ये लास्ट है हमारा, बस यहीं पे ये हमारा ज्वाइंट हो गया। ये देखिए कितना खूबसूरत लगेगा, ये बहुत ही खूबसूरत सी हमारी डिज़ाइन आती है। और ये अब हम इधर भी तीन डबल क्रोशिया बना देंगे, सॉरी सिंगल क्रोशिया है। ऐसे ही आपको भी सभी साइज में जोड़ना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये निकाल के बना दिया। ये देखिए इसे मैं लंबा करती हूँ और आपको बताती हूँ। आपको जोड़ते वक्त ध्यान देना है कि देखिए इधर से ये वी शेप आए और इधर से भी ऐसा आपका वी शेप आ जाए। ये देखिए इधर से तिरछा इधर आ गया है, इधर से तिरछा इधर आ गया है, दोनों साइड से ऐसे ऊपर आ गया है। ये हमारा इतना काम हो गया। अब हमें क्या करना है, इन सभी में हमें दो दो बार डबल क्रोशिया बनाना है। किस तरह से मैं आपको बताती हूँ। यहाँ से सबसे पहले हम ये अपना ऊन लेंगे। ऊन लेने के बाद इसे हमने इस तरह से खींच के टाइट किया। टाइट करने के बाद हमने एक दो, दो चेन बनाई। दो चेन बनाने के बाद फर्स्ट चेन में देखिए हमने एक बार और यही सेम चेन में हमने एक और बार डबल क्रोशिया बना दी इस तरह से।
ऐसे ही हमें यहाँ पे सभी चेन में दो दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए एंड तक आना है। फिर से हमने यहाँ पे लिया उनको, ये नेक्स्ट चेन में डालेंगे, ये हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई और यही सेम चेन में हम एक और बार बना देंगे। ये बन गया। देखिए फिर नेक्स्ट चेन में डालेंगे, हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाई और यही सेम चेन में हम एक और बार बना देंगे। ऐसे करके हम अपना वर्क यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपनी सेकेंड रो कंप्लीट कर ली। अब थर्ड रो में आएंगे तो अब हम अपना येलो वाला कलर लगाएंगे। यहाँ से इस तरह से इसे हमें ले लेना है। ये देखिए यहाँ से इस तरह से हमने इसे निकाल लिया और थोड़ा छोटा कर लेते हैं, बहुत लंबा धागा निकलता है तो अच्छा नहीं लगता है देख के। और छोटा करने के बाद यहाँ से इसे टाइट कर देंगे। अभी हमने जो चार चार की यहाँ पे देखें चार चार चेन का बनाया हुआ है, इसी में हम बुन डाल डाल के बुनेंगे। देखें दो इधर और दो इधर, इस तरह से बुनना है। तो किस तरह से बुनूंगी मैं बता रही हूँ आपको। देखें इस तरह से हमने एक और दो, दो चेन बनाई, ये हमारा एक डबल क्रोशिया हो ही गया। अभी देखिए चार के बीच में मैं डालूंगी दो इधर डबल क्रोशिया छोड़ के और दो इधर, चार के बीच में हमने डाला और यहाँ पे ये हमने एक बार बनाया, फिर यहीं पे डालेंगे, ये हमने दो बार बनाया और फिर हम यहीं पे डालेंगे। देखें ये हमने तीन बार बनाया, फिर यहीं पे डालेंगे, ये हमने चार बार बनाया और फिर यहीं पे हम डाल देंगे, ये हमने पांच बार बना लिया। और स्टार्टिंग में हमने जो दो चेन बनाई थी वो भी हमारा एक डबल क्रोशिया माना जाता है। इस तरह से यहाँ पे टोटल छः डबल क्रोशिया हो गई। और फिर हम ये करेंगे, देखिए फिर हमारा ये चार का बंच आ गया है, तो इसके बीच में से हम डालेंगे इस तरह से और यहाँ पे फिर हम छः बार डबल क्रोशिया बना लेंगे। देखिए ये एक, ये हमारा दो और ये हमारा तीन, ये चार, ये पाँच और ये हमारा लास्ट छः। ऐसे ही सभी चार चार के बीच में हमें छः छः बार डबल क्रोशिया बनाते हुए एंड तक आना है। चलिए आती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने अपनी रो कंप्लीट कर दिया, सभी में छः छः बार बना दिया और अपने वर्क को टर्न करेंगे। अभी हम येलो कलर से ही बुनेंगे। किस तरह से बुनना है ये देखिए यहाँ पे एक दो तीन, तीन चेन हमने बनाई। अब देखिए यहाँ पे छः बार हमारा है डबल क्रोशिया, इसलिए हमने इसकी आधी तीन चेन बनाई है और ये एकदम सेंटर में हम इसे इस तरह से स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। ये देखिए हमारा जुट गया। अब यहाँ पे हमें एक दो तीन, तीन चेन बनानी है और इसके बाद ये हम इसमें ये देखिए हमारा ये दो डबल क्रोशिया हो गया, एक चेन वाला और एक डबल क्रोशिया हमने बना ली। और ये हमारा तीसरा हो गया, फिर ये चौथा हो गया, ये पांचवा और ये छठा। हमने छः बना लिया। छः के बीच में हमने छः ही बनाया है, इस बार हमें छः छः बनाते ही चलना है। ये देखें अब फिर यहाँ पे हमारी छः डबल क्रोशिया है तो तीन के सेंटर से डाल के फिर हम छः बना लेंगे। देखिए एक, ये दो, ये तीन, ये चार ये पाँच और ये छः। इसी तरह से हमें सभी के बीच में छः छः बार बनाना है। चलिए बना लेती हूँ, फिर नेक्स्ट रो दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने अपनी सेकेंड रो भी येलो कलर से कंप्लीट कर ली। अब जिस तरह से हमने अपनी सेकेंड रो बनाई है सेम तरह से हम अपनी थर्ड रो भी बनाएंगे। सभी के बीच में हमें छः छः बार ही बनाना है। तो चलिए मैं बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारा येलो कलर से कंप्लीट हो गया। हमने तीन रो येलो कलर से बना दिया है। अब यहाँ पे हम आगे रेड कलर से बनाएंगे। तो ये देखिए ये हमने इसमें डाला और यहाँ पे अपने रेड वाले ऊन को इस तरह से फंसाएंगे। फंसाने के बाद सबसे पहले यहाँ पे देखिए हमने छः चेन बनाई है, इसलिए हम यहाँ पे छः की आधी दो तीन, तीन चेन बनाएंगे और अपने इस वाले ऊन को भी ऐसे हल्का टाइट करके यहीं पे ले लेंगे, जिससे यहाँ पे ये निकला ना लगे। और ये तीन के बीच में डाल के हम इसे पहले स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे। ये देखें ये हमने तीन के बीच से डाल के इसे स्लिप स्टिच से जोड़ दिया। अब जोड़ने के बाद यहाँ पे हमें देखें इस तरह से डबल क्रोशिया बनानी है। सबसे पहले एक दो तीन चेन बनाई हमने। अब यहीं पे सेंटर में डाल के हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। देखिए हमने एक और दो तीन हो गई हैं, क्योंकि दो डबल क्रोशिया है और ये एक चेन है, तीन डबल क्रोशिया हो गई है। ये हमारी चार हो गई, ये पाँच हो गई, ये छः हो गई, ये सात हो गई और ये आठ हो गई। बस अब बस हमारा यही इतना चेंज रहेगा कि हमें सभी के बीच में आठ आठ डबल क्रोशिया बनानी है। यहाँ से ये ऊन हम अपना येलो वाला कट कर देते हैं। येलो वाला यहाँ से हमने ग्रीन वाले को भी कट कर दिया है, देखिए। और फिर हम इस तरह से ऐसे करेंगे और यहाँ पे देखिए तीन के बीच से डाल के इसमें टोटल आठ बार हमें डबल क्रोशिया बनानी है। ये एक, ये हमारी दूसरी, ये हमारी तीसरी, ये चौथी, ये पांचवी, ये हमारी छठी, ये सातवीं और ये आठ। हमने यहाँ पे आठ डबल क्रोशिया बना दी। ये देखिए ऐसे ही हम यहाँ सभी में आठ आठ बार बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे सभी चेन में ये आठ आठ बार बना दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसे फिर से पलटेंगे और सेम तरीके से हमें बनाना है, कोई चेंज नहीं होगा। ये देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार, चार बार हमने इसलिए बनाया क्योंकि यहाँ पे आठ चेन है। चार के बाद हमें इसे ले आके स्लिप स्टिच से जोड़ना है, इसलिए हमने यहाँ पे चार बनाया। अब देखिए यहाँ पे हमें क्या करना है, एक दो तीन, तीन चेन बनाई। अब इसी के अंदर फिर से हम वही अपना आठ आठ बार डबल क्रोशिया बनाते चलेंगे। दो हो गया, ये देखिए तीसरा हो गया। इसी तरह देखिए हम सभी में आठ आठ बनाते हुए एंड करेंगे इसका। चलिए बनाती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है।
ये देखिए यहाँ पे हमने सेम रो बना ली है, सेम तरह से तीन रो बना ली है। ये देखिए एक दो तीन, छः छः का हो गया हमारा तीन। सबसे पहले हमने चार का एक बनाया, फिर हमने यहाँ पे छः छः का तीन बनाया, फिर हमने आठ आठ का तीन बनाया। अब देखिए ये मेरी लास्ट रो है, इसलिए मैं यहाँ पे आठ की, आठ के बाद हमारा दस आता है वैसे, बट मैं यहाँ दस नहीं बारह की रो बनाऊंगी। ये हमारी लास्ट रो है, तो लास्ट वाली आप घनी कर सकते हैं थोड़ी सी, उससे फ्रिल बहुत अच्छी लगती है देख के। तो देखिए एक दो तीन, तीन चेन बनाने के बाद यहाँ सेंटर से डालेंगे और ये हमने देखें एक दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, एक ही जगह से डाल के बुनना होता है हमें, ये आठ, ये नौ, ये दस, ये ग्यारह और ये लास्ट बारह। हमने यहाँ देखें बारह बार बना दिया। अब हम क्या करेंगे, इसे देखिए यहाँ से हम इसे ऐसे डालेंगे और यहाँ से ये फंदे को निकालेंगे, यहाँ हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे, जिससे यहाँ पे ये ऐसे सर्कल आ जाए पूरा गजब का हमारा। और फिर यहाँ पे देखिए हमें ये हमने एक चेन बना ली और एक चेन बनाने के बाद हम डायरेक्ट अब यहाँ पे बारह डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखिए चार चार का डिवाइड करके इसके बीच में हमने बारह बनाना है। यहाँ पे एक चेन बनाना ज़रूरी नहीं है, बट अगर आप चाहें तो बना सकते हैं। तो आप बना लेने से इजी हो जाता है बुनना यहाँ पे। ये देखें तीन, ये हमारा चार, ये पाँच, ये छः, ये हमारा सात, ये हमारा आठवां है। देखें ये आठ, ये नौ, ये दस, ये ग्यारह और ये लास्ट बारह। हमने यहाँ पे बारह बना लिया। अब देखिए फिर यहाँ से डालेंगे ऐसे, यहाँ से ये निकाला और इसे हमने यहाँ स्लिप स्टिच से जोड़ दिया। फिर यहाँ चाहे तो आप एक चेन बना सकते हैं या फिर डायरेक्ट आप ऐसे ही चार के बीच में डाल के ऐसे डबल क्रोशिया बारह इसमें बना सकते हैं। ये देखें इस तरह से। चलिए मैं ऐसे ही सबके बीच बीच में बना लेती हूँ। ये देखिए हमने यहाँ पे चार रो बना के इसे कट कर दिया। ये हमारा कंप्लीट हो गया, ये एक साइड का कंप्लीट हो गया। अब सेम इसी तरह से हम अपनी इस साइड भी बनाएंगे। ये देखिए इस तरह से इधर से हम ऐसे दोनों को चढ़ा देंगे एक दूसरे के ऊपर। ये देखें, और यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया पहले बनाएंगे, जैसे हमने यहाँ पे ग्रीन कलर से बनाए थे। जो हमारा पैटर्न इधर था सब कुछ सेम रहेगा, सब कुछ सेम, कोई चेंज नहीं होगा और सेम तरीके से हम इधर भी बना लेंगे। तो चलिए मैं सेम तरीके से इधर भी बना लेती हूँ, फिर आपको सभी साइड में बता दूंगी कि कितनी कितनी आपको यहाँ पे रो बुननी है।
ये देखिए हमने इसे दोनों साइड से कंप्लीट करके यहाँ पे कुछ स्टोन बटन्स चिपका दी हैं। ये देखिए इधर भी और इधर भी, और ये हमने एक स्टोन बटन यहाँ फ्रंट पे भी लगा दिया। ये हमारा कंप्लीट हो गया। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो हमने देखे यहाँ पे ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, टोटल हमने यहाँ पे आठ रो बनाई है। ये देखें पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए हमें आठ रो बनानी है। जीरो साइज में आप सिर्फ ये देखें एक दो तीन यहाँ तक का बनाएं, उसके बाद एक नंबर में आप चार रो बना लें, दो नंबर में पाँच, तीन नंबर में छः, चार नंबर में सात, पाँच नंबर में आठ, छः नंबर में नौ। नौवां रो आप कैसे बनाएंगे, जैसे कि हमने ये देखें आठ आठ का बनाया है। सबसे पहले चार का बना, फिर छः का बना, फिर आठ का बना। इसके बाद का हमारा तीन रो जो आएगा वो हमारा दस का आएगा। लास्ट वाले में भले आप दस के बाद उसे चौदह से बना लें, जिससे इसका ये कर्व आ जाए। तो दस का बनेगा, इसका मतलब ये देखिए ये हमारा आठ हो गया है। और छः नंबर में नौवां दस का आप बना लें, मतलब कि नौ रो बनानी है। और सात नंबर में आपको दस रो बनानी है, आठ नंबर में ग्यारह, नौ नंबर में बारह और दस नंबर में आपको तेरह रो बनानी है। ये आपका दो दो के रेशियो से बढ़ता चला जाएगा। तो इस तरह से ये हमारी ड्रेस तो कंप्लीट हो गई है। बहुत ही खूबसूरत लगती है। शायद चोली आप चो सॉरी गाइस, शायद चोली आपको देख के छोटी लग रही हो, बट ये बिल्कुल भी छोटी नहीं है। इतनी बड़ी ही चोली एकदम कंफर्टेबल होती है कान्हा जी के लिए। और ये रहा हमारा डोरी, ये देखें कितना खूबसूरत लग रहा है, एकदम यूनिक पैटर्न हमने बनाया है। मैं यहाँ पे इसे साइड करती हूँ और आपको अब मैं पगड़ी बनाना बताती हूँ कि किस तरह से आप बनाएंगे पगड़ी को। तो पगड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे सबसे पहले येलो कलर का ऊन लिया है, इससे हम चेन बनाएंगे। तो देखें इस तरह से करेंगे और यहाँ पे हमने चेन बनानी है। चेन के लिए आप लूप बना लें, जैसे मैंने आपको पहले बताया था। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। अब देखिए हमने यहाँ पे चालीस सॉरी पैंतालीस चेन बनाई है। पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए हमने यहाँ पे ये देखिए मैं यहाँ पे लिख देती हूँ, थोड़ी सी जगह बची है। पाँच नंबर के कान्हा जी के लिए हमने पैंतालीस चेन बनाई है। छः नंबर में आपको पचास चेन बनानी है, सात नंबर में आप पचपन चेन बना लें, आठ नंबर में आप साठ चेन बना लें, नौ नंबर में पैंसठ और दस नंबर में आप सत्तर चेन बना लें। और चार नंबर में आपको चालीस चेन बनानी है, तीन नंबर में पैंतीस, दो नंबर में आपको तीस, एक नंबर में पच्चीस और ज़ीरो साइज में आपको बीस चेन बनानी है। इसके बाद का हमारा पैटर्न बिल्कुल सेम रहेगा, चाहे आप किसी भी साइज के लिए बनाएं। ये देखें ये इस तरह से लेंगे, ये एक चेन हमारी रो में है, सॉरी यहाँ पे एक चेन हमारे हुक में है, इसके बाद वाली एक चेन हम छोड़ेंगे और तीसरी चेन में हमें डबल क्रोशिया बनाना है। तो तीसरी चेन में हमने इस तरह से डाला, यहाँ से फंदे को निकालेंगे, तीन फंदे हैं तो तीन फंदे से दो फंदा कर किया और फिर देखें दो फंदे से हम एक फंदा कर देंगे। फिर ने, फिर हमने इसे इस तरह से किया, नेक्स्ट चेन में डालेंगे और यहाँ इस तरह से निकाला हमने और ये देखें तीन से दो, दो से एक, ये इस तरह से हम यहाँ सभी चेन में एक एक बार करेंगे। और आपका जितनी भी यहाँ पे पैंतालीस चेन हमने बनाई है तो यहाँ पे पैंतालीस बार डबल क्रोशिया आएगी। जो स्टार्टिंग में ये हमने दो चेन बुनी है इसे भी लेके हम जोड़ते हैं, इसे भी हम एक डबल क्रोशिया मानते हैं। अभी तक मैंने यहाँ पे टोटल चार डबल क्रोशिया बना दी है। चलिए मैं यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे ये एक रो बना ली और अब हम यहाँ पे ये ग्रीन कलर वाले ऊन से एक रो बनाएंगे और फिर एक रो हम रेड कलर से बनाएंगे। हमने अपने ऊन को फंसा लिया और यहाँ से ये येलो वाले को भी इस तरह से यहीं पे दबा लेंगे। और यहाँ पे हमें क्या करना है, ये देखें एक एक चेन हमने बनाई और यहीं सेम चेन में डाल के फर्स्ट चेन में ही हमने डाल के डबल क्रोशिया बना लेनी है। ये देखें ये इस तरह से इसे निकाल के हमने डबल क्रोशिया बना दी। अब देखिए फिर नेक्स्ट चेन में डालेंगे, एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे, फिर नेक्स्ट चेन में डालेंगे, एक बार बनाएंगे। ऐसे हमें यहाँ पे सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाना है। और ये देखिए अब येलो वाला ऊन भी हमारा थोड़ी दूर दब चुका है, तो यहाँ से आप इसे अब कट करके हटा दें। यहाँ से आप इसे कट करके हटा दें। उसके बाद सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लें और इसके बाद हम एक रो रेड कलर से भी बनाएंगे। चलिए बना लेते हैं, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे तीन रो बना ली है। सभी साइज में आपको मेजरमेंट बता देती हूँ, मैंने आपको वो बता ही दिया सभी साइज में कि कितने इंच लंबाई, मतलब कितना चेन आपको बनाना है। अब देखिए आपको जीरो और एक नंबर में आपको सिर्फ एक ही रो बनानी है। उसके बाद जो हम अभी सेप देंगे वैसे सेप दे लें। दो और तीन नंबर में आप दो रो बना लें। चार और पाँच नंबर में आप इसी तरह से तीन रो बना लें। छः और सात नंबर में आपको चार रो बनानी है। आठ नौ दस नंबर की kanhaji के लिए आपको यहाँ पे पाँच रो बनानी है। सेम तरीके से जितनी चेन है उतने में हमें उतने बार बना देना है। अब देखिए येलो वाला मैं नीचे रखूँगी क्योंकि मेरे सांवले रंग के ठाकुर जी हैं और इसे हम इस तरह से करेंगे। ये देखें ये सामने से हमने पगड़ी का इसे सेप दिया, इसे बैक करेंगे और बैक करने के बाद यहाँ से ये हिस्सा अंदर आएगा और इधर से ये हिस्सा अंदर आएगा। ये देखें यहीं पे हमें इसे सिल देना है। तो मैं यहाँ पे इसे ग्लू गन की हेल्प से चिपका दूंगी, थोड़ा सा जल्दी हो जाता है। आप इसे सिल दें तो वो ज़्यादा बेस्ट है, चिपकाने से तो ज़्यादा अच्छा रहता है सिलना। बस मैं थोड़ा सा जल्दी हो जाए इसलिए कर रही हूँ। ये देखिए यहाँ पे हम इसे थोड़ा सा ग्लू लगा के और चिपका देंगे। बस ये बहुत गर्म होता है, ये देखिए फट से हाथ जल जाता है। मेरा हाथ कई जगह पे जला है। ये देखिए ये ग्लूगन से जला है, ये ग्लूगन से जला है, ये इसी से जल जाता है मेरा हाथ। तो ये बहुत गर्म होता है, अगर बचा के नहीं करेंगे तो तुरंत से हाथ जल जाएगा। ये देखें ये इस तरह से हमारी कैप आ गई। अब मैंने यहाँ पे ये बूटीज़ बनाई हैं, देखें एक दो और तीन। तीसरी हम आपको बना के दिखाते हैं किस तरह से बनानी है ये।
ये देखिए यहाँ पे हमने येलो कलर का ऊन लिया, इससे एक लूप बना लेते हैं पहले। ये हमने लूप बनाई और लूप बनाने के बाद अब हम इसमें चेन बनाएंगे। तो ये देखें एक दो तीन चार पाँच, हमने पाँच चेन बनाई और यहाँ पे अब फर्स्ट चेन में डालेंगे और इसे हम स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। ये देखिए यहाँ से हमने जोड़ दिया। अभी जो सर्कल है इसी में हमें डबल क्रोशिया बना देनी है। देखिए दो चेन बनाई, इसमें जितनी भी डबल क्रोशिया इजीली आ जाए उतनी हम बना देंगे। मैंने कोई गिनती नहीं की है, ये देखें आपके सामने गिन के दिखा देती हूँ। तीन हुई, ये चार हुई, ये देखें ये पाँच हो गई, ये छठी छः हो गई। बहुत इजी तरीका है गाइस, बहुत आसानी से आप बना सकते हैं। ये सात हो गई, ये देखें आठ हो गई, ये हो गई नौ, ये दस, दसवीं अभी मेरी पूरी हुई नहीं है। ये देखें ये दस हो गई, ये ग्यारह हो गई, ये बारह हो गई, ये तेरह हो गई। अब देखिए ये लगभग हमारा कंप्लीट हो गया है। यहाँ इसे स्लिप स्टिच से जोड़ लेंगे। बस ये हमारा वन की हो गया कंप्लीट। यहाँ से हम इसे कट करने के बाद बीच में एक स्टोन बटन लगा देंगे। ये हमने कट कर दिया। कट करने के बाद इसे हम टाइट करेंगे और टाइट करने के बाद आप इसे यहीं पीछे बांध सकते हैं या यहाँ पे भी आप इसे चिपका सकते हैं थोड़ा सा, जिससे आपका ऊन बाहर से ना दिखे। तो ये देखिए मैंने यहाँ पे थोड़ा ग्लू लगा दिया। अब ये ऊन यहाँ पे सेट हो गया है और यहाँ फ्रंट पे भी थोड़ा सा ग्लू लगा के और इस पे अपनी स्टोन बटन लगा देंगे। इस तरह की बटन आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएंगी। अगर आपको नहीं मिलती हैं तो आप इसकी जगह पे कोई भी नग बटन कुछ भी लगा सकते हैं। ये हमने बना लिया। अब हम इसे इन दोनों को इसके ऊपर लगाएंगे। हमारी पगड़ी भी सूख गई है, तो आप जैसे चाहें इसे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से चाहें तो यहाँ से ऐसे तीन के तीन लगा सकते हैं। तो मैं यहीं पे साइड में इसे लगाऊंगी तीनों को। यहाँ पे ये हमने ग्लू लगाया। आप इसे सिल लें, सिलना बहुत इजी है, बहुत आसानी से, और वो सिलाई वाला जो काम होता है वो बहुत लंबे टाइम तक चलता है हमारा। ये देखें, और ये लास्ट। तो चलिए अब मैं ये ड्रेस आपको गोपाल जी को पहना के दिखा देती हूँ कि किस तरह की लग रही है।
ये देखिए गाइस, हमने यहाँ पे ड्रेस पहना दी है और ड्रेस पहनाना मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है। अगर आपने स्किप कर दिया है तो आप जरूर जाके चेक कर सकते हैं। तो I hope video आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।